Hello friends, welcome to my YouTube channel. हम चैप्टर कर रहे थे change in profit sharing ratio. Change in profit sharing ratio की हमारी दो क्लासेस हो चुकी हैं, आज हमारी थर्ड क्लास है और आज ही क्लास पूरी की पूरी हम वर्कमैन कंपनसेशन reserve के बारे में करने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने वो दो क्लासेस नहीं देखी है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रहा हूं, आप जाके उन्हें देखेंगे, फिर आपको आज की क्लास बहुत अच्छी तरह समझ में आएगी। और अगर आप कोई पुराने इससे पीछे के चैप्टर देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर ट्वेल्थ क्लास की प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो मेरा टॉपिक होने वाला है वो पूरा पूरा वर्कमैन कंपनसेशन reserve पे होने वाला है। ठीक है, मैंने पिछली क्लास में जो मैंने पिछली क्लास कराई थी उसके अंदर मैंने reserve की बातें पहले से कर ली थी। ठीक है, कि अगर मैं आपको पहले की क्लास दिखाऊं पुरानी वाली, तो मैं यहाँ पे देखो, यहाँ पर मैंने reserve को डिस्ट्रीब्यूट करने की बात पहले भी कर ली थी कि reserve को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। ठीक है, क्या होते हैं, क्यों डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ये मैंने पिछली क्लास में चर्चा करी थी। आइए जरा, reserve, यहाँ पर दो reserve इंपॉर्टेंट है, एक है डब्ल्यूसीआर और दूसरा है आईएफआर। डब्ल्यूसीआर का मतलब होता है workman compensation reserve और आईएफआर का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन reserve. ठीक है, तो इनके बारे में जरा बात करते हैं। वर्कमैन कंपनसेशन reserve क्या होता है इसके बारे में बात करते हैं। देखो, वर्कमैन कंपनसेशन, कंपनसेशन का मतलब क्या होता है, किसी को कंपनसेट करना। ठीक है, तो वर्कमैन कंपनसेशन का मतलब होता है बेटा देखो, कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जहां पर हमारे वर्कर को किसी तरह के कोई भी, अ, एक्सीडेंटली कुछ हो सकता है उसके साथ। ठीक है, तो वहां पर हम उसको कंपनसेट करने के लिए reserve बना के रखते हैं, उसी को हम बोलते हैं वर्कमैन कंपनसेशन reserve. ठीक है, मैंने यहाँ पे लिख के भी दे दिया है कि वर्कमैन कंपनसेशन reserve ये प्रॉफिट से क्रिएट किया जाता है। किस लिए किया जाता है कि अगर कोई कंपनसेशन लायबिलिटी अराइज होती है फ्यूचर में, या तो एक और डेफिनेशन लिख दी है कि वर्कमैन कंपनसेशन reserve ऐसा reserve होता है जो क्लेम करता है इन केस ऑफ इंजरी, फिर डिसेबिलिटी या फिर डेथ भी हो जाए during the course of duty. अगर वो आपके बिजनेस में ड्यूटी के टाइम पे उसको किसी भी तरह की कोई डिसेबिलिटी होती है, कोई एक्सीडेंट होता है उसके साथ, तो उसकी फैमिली को या उसको जो भी हम क्लेम देते हैं उस क्लेम के लिए जो हम पैसा इकट्ठा करते हैं उसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, वर्कमैन कंपनसेशन reserve. बात समझ में आ गई? वर्कमैन कंपनसेशन reserve तो आपको समझ में आ गया होगा कि कोई भी कंपनी अपने वर्कर को during the duty, during the उसके जो भी, अ, वर्किंग आवर है उसमें किसी भी तरह का कोई भी डिसेबिलिटी होती है या किसी भी तरह की कोई भी उसको एक्सीडेंटली कुछ होता है तो उसको कंपनसेट करने के लिए जो reserve बनाते हैं उसको हम बोलते हैं वर्कमैन कंपनसेशन reserve. बात समझ आ गई? आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो Workman compensation reserve के केस में दो तरह की बातें होंगी, या तो उसको कुछ हुआ होगा या तो उसको कुछ नहीं हुआ होगा। किसको? वर्कर को। आपके जो वर्कर्स हैं पूरे साल में या फिर जब से आपने reserve बनाया है, आप ऐसा मान लो कि या तो उनको कुछ हुआ होगा, यानी किसी भी तरह के उनको कुछ एक्सीडेंटली कुछ हुआ होगा, और या तो नहीं हुआ होगा। अगर आपके वर्कर को किसी भी तरह का कोई भी इंजरी नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ है, तो हम क्या करते हैं, जो भी reserve होगा उसको डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो में, ठीक है। क्योंकि डिस्ट्रीब्यूट इसलिए कर लेंगे क्योंकि आज के बाद हो रहा है रेशियो चेंज, और रेशियो चेंज होगा तो इसका मतलब उस reserve पे सबका अधिकार भी अलग रेशियो में आएगा। तो partners चाहते हैं कि हमारे रेशियो चेंज हो रहा है तो आज ही हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लें। तो अगर किसी भी तरह का कोई भी लॉस नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कोई भी क्लेम नहीं आया, तो हम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। और दूसरा सिचुएशन ये हो सकती है कि आपका क्लेम आ जाए, यानी वर्कर को कुछ हुआ और वर्कर को कुछ क्लेम देना पड़ जाए, तो वर्कर को कुछ क्लेम देना पड़ जाए। अच्छा, आप एक बात समझो कि वर्कर को जब क्लेम देना पड़ेगा तो वहां पर सिचुएशन तीन तरह की आपके सामने आएंगे। सिचुएशन नंबर वन, जितने का आपने reserve बनाया है उतना ही क्लेम आ गया। सिचुएशन नंबर टू, जितने का reserve बनाया है उससे कम क्लेम आया। सिचुएशन नंबर थ्री, जितने का reserve बनाया है उससे ज़्यादा क्लेम आया। तो ये तीनों बातें हम यहाँ पर करते हैं। तो ये देखिए, मैंने अकाउंटिंग एंट्रीज भी आपको लिख के दी हैं, बात समझते हैं ध्यान से। मैंने स्पेशली WCR के ऊपर ये क्लास बनाई है क्योंकि रीज़न ये है कि WCR के क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं और बच्चे बहुत परेशान रहते हैं WCR को लेके, इस वजह से मैंने इसकी अलग से क्लास बनाई है। यहाँ पे देखो जनरल एंट्री में क्या है, if there is no claim, अगर कोई भी क्लेम नहीं है या फिर नो इन्फॉर्मेशन गिवन, या तो इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है, दोनों की ट्रीटमेंट सेम होती है। अगर इन्फॉर्मेशन नहीं गिवन है तो भी हम मान लेते हैं कि क्लेम नहीं है। तो यहाँ पर देखो एंट्री क्या होती है, जितना भी WCR reserve होगा टू ऑल ओल्ड partners. बच्चा कहता है सर यहाँ ओल्ड पार्टनर क्यों लिखा है, क्योंकि बेटा आने वाले जो चैप्टर्स हैं ना उसमें भी सेम ही एंट्री होती है, इसलिए मैंने एक साथ ही सिखा दिया कि ओल्ड जब भी आपको WCR दिखे तो आपको यही एंट्री करनी है, चाहे वो कोई सा भी चैप्टर हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, if there is claim, claim तो है लेकिन वो क्लेम किसके बराबर है, WCR के बराबर ही है, क्लेम WCR के बराबर ही है। अगर क्लेम WCR के बराबर ही है तो it means सारा का सारा पैसा कहाँ चला जाएगा, क्लेम के अंदर। देखो WCR account debit to WCR claim, या कुछ लोग provision for WCR claim भी लिखते हैं, इसमें चला जाएगा। नेक्स्ट आ जाते हैं situation number third. Situation number third में क्या है कि आपका जो क्लेम है वो तो कम है लेकिन WCR ज़्यादा है। तो यहाँ पे देखो क्या करेंगे, जितना भी WCR है उसमें से कुछ पैसा WCR के क्लेम में चला जाएगा और जो रिमेनिंग पैसा बच जाता है उसको सारे पार्टनर डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। बात समझ आई? नहीं आई तो मैं यहाँ पर देखो मैं समझाता हूँ कैसे। जैसे बाई चांस मेरे पास WCR का डब्ल्यू सी आर मेरे पास वन लाख रुपीस का है, मान लेते हैं ऐसा, ठीक है। डब्ल्यू सी आर कितना है, वन लाख रुपीस का, और क्लेम कितना आया, फिफ्टी थाउजेंड का क्लेम आया, तो बचे कितने, फिफ्टी थाउजेंड, वो बाकी partners अपने रेशियो में, ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर आता है अगर डब्ल्यू सी आर का क्लेम ज़्यादा है लेकिन डब्ल्यू सी आर कम है तो क्या होगा। देखो डब्ल्यू सी आर का क्लेम अगर ज़्यादा है तो जो भी पैसा, देखो यहाँ पर समझो, अगर क्लेम कम था तो पैसा कौन ले गए, partners. क्लेम ज़्यादा है तो पैसा लाना पड़ेगा किसको, partners को। तो एंट्री क्या होगी, W C R account debit, revaluation account debit. अब आपको रीवैल्यूएशन पे थोड़ी दिक्कत आ सकती है कि रीवैल्यूएशन कहाँ से आ गया, क्या होता है ये, इसके बारे में एक क्लास होगी पूरी पूरी बात करेंगे। फिर आता है ऑल पार्टनर, फिर जो भी आपका रीवैल्यूएशन से पैसा कम पड़ा था वो all partner debit to revaluation account, ठीक है। ये हैं कुछ एंट्रीज जो आपको करनी होती है इसके अंदर। और भी अच्छे से समझने के लिए मैं आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ। ये सारे क्वेश्चंस मैंने ts grewal से ही उठाए हैं। आप अपनी बुक के एडिशन, आपकी जो बुक है उसमें जो भी एडिशन की आपके पास बुक है आप देख लेना कि उसमें ये क्वेश्चन का सीरियल नंबर कौन सा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो आ जाइए ज़रा, हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखिए ज़रा क्या कह रहा है फर्स्ट। यहाँ पर लिखा है A B C R partners presently share करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस 532, यानी ओल्ड रेशियो कितना है 532। Decided to share future profit and loss in the ratio 235, यानी ओल्ड रेशियो ये है, न्यू रेशियो ये है। Give the general entries to distribution of W C R. W C R का अमाउंट कितना है 1,20,000 at the time of change in profit sharing ratio. दो सिचुएशन दे रखी है, नो इन्फॉर्मेशन गिवन होगी तो क्या होगा, देयर इज नो क्लेम है तो क्या होगा। तो आपको मैंने अभी अभी बताया कि इन दोनों ही सिचुएशन में डिस्ट्रीब्यूशन एंट्री हो जाती है, यानी एक ही एंट्री होगी दोनों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे वन और टू की सेम ही एंट्री होनी है। मैंने क्या एंट्री बताई थी, जितना भी मेरे पास डब्ल्यू सी आर होगा तो मैं डब्ल्यू सी आर के अकाउंट को डेबिट कर दूंगा टू ऑल partners. तो ऑल partners में मेरे पास कौन कौन है, टू, एक तो ए के कैपिटल, फिर कौन है बी का कैपिटल, और फिर कौन है बताओ, एक और पार्टनर कौन है सी, तो टू सी के कैपिटल, ठीक है। और डब्ल्यू सी आर का अमाउंट कितना है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को फाइव थ्री टू में बांटोगे तो कितना आ जाएगा, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को फाइव थ्री टू यानी टेन से डिवाइड, तो ये हो जाएंगे ट्वेंटी फोर थाउजेंड और फिर हो जाएंगे थर्टी सिक्स थाउजेंड और ये हो जाएंगे सिक्सटी थाउजेंड। तो इसका मतलब ये एंट्रीज हो गई। ये हमने क्या कर दिया, ये हमने कर दिया डब्ल्यू सी आर, क्या कर दिए हमने, डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, डिस्ट्रीब्यूटेड डब्ल्यू सी आर हमने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। ठीक है बेटा, समझ में आ रही है बातें, कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन करते हैं। मैं सारे हर सिचुएशन का एक एक क्वेश्चन करा दे रहा हूं ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अच्छा एक बात और है, आपको एक होमवर्क करना है बेटा। आपके पास ts grewal है तो इस चैप्टर को जब आप खोलोगे तो ts grewal में इसके दो एग्जाम्पल्स दिए हैं डब्ल्यू सी आर से रिलेटेड। ठीक है, इसमें, अ, मल्टीपल केसेस दिए हैं, केस वन, केस टू, केस थ्री ऐसे करके। तो आप वो सॉल्यूशन के साथ है, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप एक बार उसे अपनी कॉपी में जरूर कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू। ये रहा आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर टू। क्या है, X Y Z who are presently sharing profit and loss five three two decided to share future profit and loss two three five. Give the general entries distribution of workmen compensation reserve one lakh twenty thousand at the time of change in profit sharing ratio when there is a claim. बेटा देखो यहाँ पर क्लेम कितना है, क्लेम है एटी थाउजेंड और वर्कमैन कितना है, वर्कमैन का रिजर्व है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो बात समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से आपको कि कोई भी दिक्कत है नहीं इसमें। तो हमें यहाँ पर क्या करना होगा, ये देखो हमें यहाँ पर क्या करना होगा। तो सबसे पहले तो हम सॉल्यूशन नंबर टू बताओ, एंट्री क्या बताई मैंने, डब्ल्यू सी आर का अकाउंट डेबिट, उसके बाद कुछ डब्ल्यू सी का क्लेम आ गया, workmens compensation reserve के लिए क्या आ गया, क्लेम आ गया। कितना क्लेम आ गया workmens compensation reserve के लिए, कितना क्लेम आ गया, तो ये बेटा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड थे, तो क्लेम कितना आ गया, क्लेम आ गया एटी थाउजेंड रुपीज। अब पैसे जो बच गए उसे तीनों पार्टनर बांट लेंगे। कौन कौन बांटेगा, ए की कैपिटल, टू बी की कैपिटल और नेक्स्ट आता है टू सी की कैपिटल। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे देखेंगे कैसे, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड टोटल था, जिसमें से एट्टी माइनस कर दो तो कितने बचे, फोर्टी थाउजेंड। फोर्टी थाउजेंड को ये सारे पार्टनर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ओल्ड रेशियो के अंदर। तो फोर्टी थाउजेंड को ओल्ड रेशियो में बांटो, फोर्टी थाउजेंड को ओल्ड रेशियो में बांट दो, तो ओल्ड रेशियो कितना है, फाइव थ्री टू, पाँच तीन आठ और दो दस, ठीक है। तो ये हो गया एट थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड और ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। बात समझ में आ रही है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है इसमें किसी भी तरह की? नहीं है। डब्ल्यू सी आर का ये भी टॉपिक समझ में आ गया आपको। आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। सब्सक्राइब भी करें, सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, ठीक है।
ताकि व्यूज़ वगैरह आते रहें अच्छे और मैं आगे की वीडियो भी कंटिन्यू बनाता रहूँ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्या है, point number third, question number third. तो ये लो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, X and Y, X Y and Z who are sharing profit in the ratio 532 decided to share profit in the ratio 235 with the effect from 1st April 2019. Workmen compensation reserve appeared at one lakh twenty thousand rupees. ठीक है, बात समझ में आ रही है? सेम सेम क्वेश्चन ले रहा हूँ, मिलते जुलते सारे। In the balance sheet as 31st March 2019 and workmen compensation claim estimated one lakh fifty thousand. बात समझ आ रही है? इस बार reserve जो है वो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का है, लेकिन क्लेम जो है वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का है। इसका मतलब क्लेम ज़्यादा है, तो आपको एंट्री करके दिखानी है। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले तो आपको सिचुएशन समझ आनी चाहिए कि इस बार बेटा हमारा जो क्लेम है, अगर मैं एंट्री दिखाऊं तो मैंने अभी-अभी एंट्री में क्या बताया था, ये देखिए कि अगर कभी भी क्लेम आपका ज़्यादा है और वर्कमैन से, तो सबसे पहले डब्ल्यू सी आर रीवैल्यूएशन और टू डब्ल्यू सी का क्लेम, रीवैल्यूएशन में वही अमाउंट आएगा जितना ज़्यादा है और उसे फिर पार्टनर से रिकवर कराया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंट्री करना। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे, रटना कुछ नहीं है, बस आराम से समझोगे। डब्ल्यू सी आर का अकाउंट डेबिट, ठीक है, देखो मैं आपको समझाना बिल्कुल कोई भी दिक्कत नहीं है। डब्ल्यू सी आर का क्लेम, अब यहाँ पे समझो कि वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का तो आपके पास reserve है, लेकिन वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का आपके सामने क्लेम आ गया। अब यहाँ पे प्रॉब्लम समझ में आ गई आपको कि वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का तो है reserve, लेकिन वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का क्लेम आ गया। तो जो भी एक्स्ट्रा पैसे आएंगे वो आएंगे revaluation अकाउंट से। तो revaluation अकाउंट करो डेबिट, कितना डेबिट होगा, डिफरेंस डालो, डिफरेंस कितना आ गया, थर्टी थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, अब इस रीवैल्यूएशन की रिकवरी आप कहाँ से कराओगे, पार्टनर से कराओगे, क्योंकि पैसे ज़्यादा होते तो पार्टनर्स ले जाते हैं और पैसे कम होंगे तो पार्टनर्स को पे करने पड़ेंगे। तो ऑल पार्टनर अकाउंट डेबिट, यहाँ पर आ गया एक्स का capital अकाउंट डेबिट, दूसरा कौन है, वाई, तो वाई का capital अकाउंट डेबिट। नेक्स्ट कौन है, जेड, जेड का भी capital अकाउंट हो गया डेबिट। और टू क्या आ जाएगा, जो यहाँ पर रीवैल्यूएशन आपने डेबिट किया था वो यहाँ पर रीवैल्यूएशन क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा, रीवैल्यूएशन अकाउंट। अब इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ओल्ड रेशियो में। ओल्ड रेशियो कितना है, 532 का, यानी कि 3, यानी 6,000, 9,000, और फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब देखो, अगर आपने ये क्वेश्चंस देख लिए तो मेरे ख्याल से आपको डब्ल्यू सी आर के अंदर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के पॉइंट्स के अंदर किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, मैं दोबारा से बोल रहा हूँ, आपके ts grewal के बुक में डब्ल्यू सी आर के दो से तीन एग्जाम्पल्स दिए हैं। एक एग्जाम्पल ऐसा जिसमें प-, मल्टीपल केस हैं, case one, case two, uh, case A, case B करके ऐसे दिए हुए हैं, वो आपको ज़रूर सॉल्व करना है और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करना है। और मैं ऐसे उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास आप सबको समझ में आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास जो हमारा होने वाला है वो होने वाला है I F R से रिलेटेड, तो I F R से रिलेटेड नेक्स्ट क्लास करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में। बाय।